नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हुआ हूँ आपके साथ। तो दोस्तों, आज परीक्षा थी एचटेट की, पीजीटी की। तो इसमें पेपर का लेवल थोड़ा हार्ड है भाई। जो एनाटॉमी के क्वेश्चन है वो ज़्यादा डीपली दिए गए हैं और थोड़ा सा पेपर का स्तर है। आप पिछले कितने भी एचटेट उठा के देख लीजिए पीजीटी के, मैं सबसे अप लेवल ही इसका मानूंगा। और चलिए शुरू करते हैं। ये अपनी तरफ से मैं हंड्रेड परसेंट सटीकता आपको सटीक की देना चाहूँगा भाई, ताकि आप अपने नंबरों का आकलन कर सकें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। निम्न में से कौन सा विटामिन हार्मोन दर्शक और वर्णक दोनों के रूप में कार्य करता है? तो इसका जो राइट आंसर है रेटिनॉल, विटामिन ए। अगला क्वेश्चन है, इसका हो गया ए भाई। अगला क्वेश्चन है, कितने प्रकार के अमीनो एसिड आहार में उपलब्ध होते हैं? तो भाई नौ तो शरीर बनाता है, बारह तेरह बाहर से लेने पड़ते हैं। और इसमें अमीनो एसिड कितने होते हैं? तेईस होते हैं। बाईस भी है कई बुक्स में, तेईस भी है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। ऋतुजा भोसले किस खेल से संबंधित है? टेनिस की खिलाड़ी हैं ऋतुजा भोसले, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है भाई, सैलेमोना और ई कलोई दो जीवाणु होते हैं, पाचन तंत्र को संक्रमित करते हैं। बिल्कुल ठीक है भाई। सैलेमोना टाइफी, ये टाइफाइड का जीवाणु है, आंतों को वगैरह। जीवाणु सूक्ष्म व दो कोशिकीय जीव होता है, नहीं भाई एक कोशिकीय जीव होता है। ऑप्शन कथन एक ठीक है और दो गलत है भाई, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। एकल संकुचन में अधिकतम बल लगाने की योग्यता, भाई एकल संकुचन में अधिकतम बल लगाने की योग्यता है विस्फोटक शक्ति। एक बार झटके से जान, ताकत के साथ, गति के साथ पूरी ताकत लगाना विस्फोटक शक्ति, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है भाई, सुमेलित कीजिए। इस चक्रीय प्रशिक्षण सर्किट ट्रेनिंग मोर्गन तथा एडम एंड एडमसन, ऑप्शन दो ठीक है भाई। अंतराल इसमें भाई अबे बिकला नहीं दिया गया ना व्लादिमीर मसला, डब्लू गेस्लर दिया गया इसमें, हर्बर्ट रेडनैन। तो भाई कई बुक्स में गलती हो सकती है, इनसे भी गलती हो सकती है। लगातार प्रशिक्षण विधि वैनक्रेस्ट ओकेवेन और फार्टलेक गोस्टा हलमोर। तो इससे जो ऑप्शन ए है ये बना है इसका राइट आंसर ऑप्शन ए। आगे चलते हैं दोस्तों।
निम्न में से कौन सा सूक्ष्म खनिज लवण रक्त का थक्का जमाने में हमारी सहायता करता है? कौन सा सूक्ष्म खनिज लवण हमारी रक्त का थक्का जमाने में सहायता करता है? पोटासियम, कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम। तो इसका राइट आंसर है भाई कैल्शियम, ऑप्शन बी। आगे चलते हैं दोस्तों। क्वींसबेरी नियम किससे संबंधित है भाई? मुक्केबाजी से, ऑप्शन बी। हाइप्रो हाइपर ग्लाइसेमिया, ग्लूकोज हाइपो होता है कम, हाइपर होता है ज़्यादा, ग्लूकोज का उच्च स्तर, उच्च रक्त ग्लूकोज स्तर हाइपरग्लाइसीमिया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरोल, ऑप्शन सी। भाई बहुत से क्वेश्चन कराए हुए भी आए हैं, पैंतीस चालीस क्वेश्चन ऐसे आए हैं, लेकिन जो एनाटॉमी के ज़्यादा डीपली क्वेश्चन दिए गए हैं। विटामिन के का रासायनिक नाम फाइनोक्विनोन, ऑप्शन फाइनो phytonadione, option B. Ascorbic acid vitamin C का, टोकोफेरोल का और पेंटाथोनिक बी फाइव का है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रतियोगिता महिलाओं का विश्व कप होती है? उबेर कप भाई, आसान क्वेश्चन है ये भी, ऑप्शन डी। ये भी कराए हुए क्वेश्चन है ज़्यादातर। ये भाई जो क्वेश्चन है, एक अधिकतम सबमैक्सिमल भार के विरुद्ध अधिकतम बल लगाने के लिए मांसपेशी एवं मांसपेशी समूह की योग्यता कहलाती है एक समय के लिए। तो भाई एक समय के लिए जो बल लगाया जाएगा वो क्या है? मस्कुलर इंडोरेंस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, जूनियर हॉकी विश्व कप, जूनियर हॉकी विश्व कप उड़ीसा में खेला गया। जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं पटनायक, वो हॉकी के भाई उद्धार करता है, दोबारा हॉकी को उठाने वाले हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्वाड्रिसेप्स मांसपेशी पटेला और कंडरा के बीच में कौन सा कोण बनाता है? तो भी नेट पे दिखा रहा है इसका क्यू कोण, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सामान्य श्वसन के दौरान अंदर व बाहर की मात्रा को श्वसन वायुधारिता कहते हैं, बिल्कुल ठीक है। बलपूर्वक सांस श्वास छोड़ने के पश्चात फुफ्फुस में बची हुई मात्रा रेजिडुअल वॉल्यूम, ये भी सही है, रेजिडुअल एयर। और वही वायु की अधिकतम मात्रा जो ज्वारीय आयतन के द्वारा बलपूर्वक अंदर की ओर ली जाती है कहलाती है। तो भी 106 का है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं, पीस पैलेनियस फ्लैट फुट भी है, लेकिन ये दोनों भी इसी के नाम है भाई, ऑप्शन डी। डीपली क्वेश्चन दिया गया है, ऑप्शन डी भाई। पीस प्लेनियस मैंने आपको ये तो बता रखा था फ्लैट फुट है। फॉलन आर्चेज और क्लेफ्ट आर्चेज ये भी इसी के नाम है। ज़्यादा डीपली जाते हैं भाई एनाटॉमी में, कितना ही डीपली चले जाओ। अगला क्वेश्चन आसान है, Citius Fortius Altius Father Henri Didon ने दिया भाई, ऑप्शन बी। शंख प्रक्षालन क्रिया को माना जा, इस नाम से भी जाना जाता है, वारिसर धोती, ऑप्शन बी। ये भी थोड़ा डीपली क्वेश्चन था भाई अड़का। राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ भाई? उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ये जो हमारी नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ की बुक है उससे दिया गया है, ऑप्शन डी। कैंपा मुश्किल है भाई, थोड़ा सा डीपली शब्दावली पूछी गई है, कैंपा शब्दावली हैंडबॉल से है, ऑप्शन ए। कौन सा आसन संपूर्ण आहार नाल का नवकरण करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो धनुरासन, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, दृष्टिहीनता व दृष्टि दोष नियंत्रण के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम हेतु कौन सा संक्षिप्तीकरण उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है भाई ऑप्शन सी। कुछ उटपटांग क्वेश्चन दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है 114, ओलंपिक के छह रंग वो हैं जो विश्व के समस्त राष्ट्रीय ध्वजों से लिए गए। ठीक है भाई, ध्वज के छल्ले आपस में दाएँ से बाएँ जुड़े होते हैं, नीपी का हिल आपको बता था भाई, नीपी का हिल नीला पीला काला हरा लाल, बिल्कुल ठीक है। सर ओलंपिक छल्ले 1913 में सार्वजनिक रूप से प्रस्तुत किए थे, बिल्कुल ठीक है भाई। तो इसका जो राइट आंसर बना वो क्या है भाई, एक इसका राइट आंसर बना भाई समस्त कथन सही है, समस्त कथन सही है, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं दोस्तों, हमारे पाचन तंत्र द्वारा प्रोटीन किस अमल में परिवर्तित हो जाते हैं? अमीनो एसिड में। आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, ये भी आसान है भाई, चोट में त्वचा और अंतर्निहित ऊतक कट जाना या फट जाना। कट क्या है भाई? विदा, बाकी तो हेमाटोमा गुमड़ है, नील भी त्वचा की चोट है, बाहर ही दिखेगा, और हेमाटोमा भी रक्त में भाई मांसपेशियों की चोट है। और कट जाना है फट जाना लैक्रेशन, ऑप्शन बी। ये भी आसान क्वेश्चन था।
कौन सी विधि से सहनशीलता विकसित होती है? फार्टलेक। फार्टलेक ये भी आसान क्वेश्चन था, करवा हुआ क्वेश्चन है। कुछ भाई ऐसा नहीं है कि सभी क्वेश्चन पैंतीस क्वेश्चन कम से कम पैंतीस प्लस क्वेश्चन करवाए हुए हैं। अगला भी क्वेश्चन करवा हुआ आसान क्वेश्चन है। लाल रक्त कोशिकाओं का कब्रिस्तान सपलिन प्लीहा, ये भी ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषक जल जनित रोग हैजा रोग का एक स्रोत है? वाहित मल। ये भी जो नाइन से ट्वेल्थ तक की बुक है उसमें है। जो ऑप्शन क्या क्या थे भाई? पारा नहीं, पारा से भी नहीं, फर्टिलाइजर से भी नहीं होगा, पशु अवशिष्ट से भी नहीं होगा। जो वाहित मल जो नालियों में गंदगी बहती है उससे हैजा फैलता, मक्खियाँ वहाँ बैठती हैं, फिर भोजन पर बैठती और इससे हैजा होता है। आसान क्वेश्चन है ये भी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। छोटी आंत में भोजन के प्रवेश करने को कहते हैं, ये भी डीपली क्वेश्चन था थोड़ा सा भाई, चाइम, ऑप्शन ए। बैगनल वाइड किसका प्रकार है? नॉकआउट का, ये भी आपको करा चुका हूं, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि प्राचीन ओलंपिक का हिस्सा थी? तो भाई शूटिंग, तीरंदाजी, मुक्केबाजी, जूडो। शूटिंग तो थी नहीं भाई, नहीं जूडो थी, बच गए तीरंदाजी और मुक्केबाजी। तीरंदाजी का जो प्राचीन ओलंपिक में उसका प्राचीन ओलंपिक में नहीं मिलता भाई, प्राचीन यूनान में मिलता था टेक्सटोज, लेकिन मुक्केबाजी और कुश्ती का प्रचलित रूप पैनक्रेशन प्राचीन ओलंपिक में था। तो मैं बताऊंगा अभी ऑप्शन सी। और बोर्ड क्या देता है तीरंदाजी और मुक्केबाजी में से? मैं ऑप्शन सी, मुक्केबाजी और कुश्ती का जो मिश्रित रूप था पैनक्रेशन वो इसमें था, तीरंदाजी का कहीं नहीं दिया गया अभी। आगे चलते हैं। सिमिटोट्रोपिन का अन्य नाम है, ये भी करा हुआ क्वेश्चन है भाई, ग्रोथ हार्मोन, ऑप्शन बी। ये डीपली पूछा गया भाई, किसी भी किताब में ये इस विकृति का शिव अरेमन रोग को इस नाम से भी जानते हैं, scoliosis, swayback, pectus carinatum, javelin kyphosis. तो भाई इसको जेनुवोलियम कुब्जता, javelin kyphosis, option A. Deeply question दिया गया भाई, किसी भी बुक में ये विकृति नहीं दी गई है, जो नेट लेवल की बुक है उनमें ही ये मिल सकता है। और मैंने कभी नहीं कहा कि भाई हम नेट लेवल का पढ़ाते हैं और पीजीटी लेवल का, ये भी नहीं कहा है, किसी भी वीडियो में नहीं मिलूंगा। हाँ भाई बेसिक आपका वो ज़रूर क्लियर कर देंगे।
J S C A stadium कहाँ है? रांची में भाई। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। भाई ये मैंने वैसे तो डाला था, लेकिन मैंने करा मगा भाई इतना डीपली कोई नहीं पूछेगा। जो टीजीटी में मैंने पहले भी क्लास बताया था और उसके बाद भाई कोबर्टिन और उसके बाद थॉमस बाक और जैक्स रोगे, लेकिन इन्होंने सारामांच का काल पूछ लिया। इनका काल है 1980 से 2001, ये इनका काल है। बावन से बहत्तर नहीं होगा भाई, और बहत्तर से अस्सी और 2001 से तेरह, इसमें थोड़ा सा डीपली पूछा गया था, लेकिन मैंने इन सभी का कार्यकाल एक पिक लेकर डाला भी था ग्रुप में। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, लेकिन ज़्यादा डीपली पूछा गया, लेकिन पीजीटी के हिसाब से इतना नहीं है ये क्वेश्चन, इसको डीपली नहीं मानूंगा। अगला क्वेश्चन भी आसान क्वेश्चन है। कालक्रम के अनुसार 1960 में रोम में, 1964 में टोक्यो में, 68 में मैक्सिको में और 72 में म्यूनिख में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओलंपिक का कालक्रम, ये भी आसान क्वेश्चन था। शोकर मैदान का की एक रेखा जो दो अर्ध रेखाओं को विभाजित होता है वो होता है। सेंटर लाइन तो बीच में से होती है भाई, मिड लाइन और हाफ लाइन और हाफ वे लाइन, ये है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ये करंट का क्वेश्चन है। भारत का शतरंज में भारत का सत्रहवां ग्रैंड मास्टर कौन है? राजा ऋत्विक। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। भाई कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी कि भाई करंट्स पे, स्पोर्ट्स करंट्स पे वीडियो बना दीजिए, क्वेश्चन आएंगे, लेकिन भाई समय की मैं थोड़ा सा माफ़ी चाहूँगा आपसे, भाई समय थोड़ा सा सरकमस्टांसेस ऐसे हैं नहीं मिल पा। आगे चलते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन भी करा हुआ है, आसान क्वेश्चन है। निम्नलिखित में शारीरिक शिक्षा में नेतृत्व क्षमता का गुण नहीं है। निश्चितता बिल्कुल, उच्चगामक क्षमता, हाई मोटर कैपेसिटी बिल्कुल, तकनीकी रूप से कुशल, ये भी है। आत्मकेंद्रित सेल्फ सेंटर्ड होना, ये नेतृत्व क्षमता का गुण नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, निम्नलिखित कथनों से कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़कर सही चुनाव करें। विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है 28 सितंबर है भाई, 18 नहीं है। रेबीज एक घातक रोग है, लेकिन रोकथाम योग्य वायरल रोग होता है, बिल्कुल ठीक है भाई। रेबीज का विषाणु स्वचालित तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, बिल्कुल ठीक है। 2 और 3 ठीक है, एक गलत है भाई। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा। आगे चलते हैं दोस्तों, जुंगियन साइकोलॉजी आल्सो कॉल्ड तो इसका है भाई एनालिटिक मनोविज्ञान, ये भी डीपली क्वेश्चन है थोड़ा, ऑप्शन सी। भाई मैंने आपको चार पेज दिए थे ग्रुप में, और जो साइकोलॉजी है अब हमारी उसमें छह क्वेश्चन आए हुए हैं, आप चेक कर सकते हो। वे जो चार पेज ग्रुप में डाले थे, छह क्वेश्चन उनमें से वैसे के वैसे आए हैं। अब भी कह रहे अंकल जिनका एग्जाम है उन चार पेजों को जरूर आप कर लेना, उनसे जरूर आपको फायदा मिलेगा। आगे चलते हैं दोस्तों। लैक्टोज बना होता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज से, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कौशल संबंधी दक्षता का घटक नहीं है? लचीलापन, चपलता, संतुलन, प्रतिक्रिया समय। तो भाई इनमें से दे रखा है भाई लचीलापन, ऑप्शन ए। ये क्वेश्चन भाई बहुत ज़्यादा डीपली दिया गया है एनाटॉमिकल हिसाब से कि हमें बिल्कुल बहुत ज़्यादा एनाटॉमी का नॉलेज होना चाहिए डीपली, उस लेवल का क्वेश्चन है ये। शरीर के रचनात्मक खड़े होने के लिए शरीर की संधियों को जुड़ने के स्तर के आधार पर शीर्ष से तल के क्रम में ले जाइए। एसिटाबुलम, ग्लेनॉइड कैविटी, फीमर और मध्य पार्श्व कॉन्डिलाइन ट्रोक्लियर नॉच। तो इसमें सबसे ऊपर आएगा भाई ग्लेनॉइड कैविटी, उसके बाद आएगा भाई ऑप्शन ट्रोक्लियर नॉच, और उसके बाद आएगा ऑप्शन ए एसिटाबुलम, और उसके बाद ये ऑप्शन सी फीमर। फीमर सबसे नीचे होती है भाई, और एस ये एसिटाबुलम है, ये यहाँ कूल्हे में जो ज्वाइंट है और ग्लेनॉइड कैविटी ऊपर है, और एसिटाबुलम ये हड्डी का ही एक जोड़ है। ये सभी जोड़ ही हैं, लेकिन वही बताना है, ये डीपली क्वेश्चन था। इसका जो ऑप्शन बी है वो राइट आंसर है, ऑप्शन बी। राष्ट्रीय डोप परीक्षणशाला, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है भाई, 2005 में जेएलएन में इसका मुख्यालय है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है आईसीसी करंट के क्वेश्चन है भाई, मैं माफ़ी चाहता हूं दोबारा, आप थोड़ा सा करंट कल के लिए जो एग्जाम के लिए आप अपना करंट थोड़ा सा पढ़ के जाना है। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय टीम का पुरुष कप्तान दशक का चुना गया, वही इसका राइट आंसर है विराट कोहली, ऑप्शन सी। ये क्वेश्चन बिल्कुल ही ऊटपटांग दिया गया भाई। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार असंक्रामक रोग से प्रत्येक वर्ष संपूर्ण विश्व में कितने लोग मर जाते हैं? कोई औचित्य नहीं बनता भाई इस क्वेश्चन का, देने वाले ने दे दिया, लेकिन इस प्रश्न का कोई औचित्य नहीं मानूंगा मैं, आधारहीन क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी।
अगला क्वेश्चन है भाई, निम्नलिखित में से कौन सा कोएंजाइम ए का घटक है? कौन सा कोएंजाइम ए का घटक है? तो इसका राइट आंसर है पेंटाथोनिक अम्ल, बी फाइव, ये ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, 2020-21 में भारतीय खेल प्राधिकरण का वार्षिक बजट है, ये, ये भी याद आ रही है क्वेश्चन है भाई। हमारा भारतीय खेल प्राधिकरण के बजट से क्या लेना देना है, ये आधारहीन क्वेश्चन है, लेकिन इसका जो राइट आंसर है 700 करोड़ 800 करोड़ दिया गया है वैसे, लेकिन इसके हिसाब से ऑप्शन भी गलत है, ये 800 करोड़ होना चाहिए भाई सटीकता तो, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, व्यायाम अधिक एलडीएल उत्पादन में सहायता करता है, नहीं भाई, एलडीएल को कम करता है, एचडीएल बढ़ाता है। एलडीएल जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको व्यायाम बढ़ाता नहीं घटाता है। व्यायाम रक्त कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि करता है, बिल्कुल भाई। भाई व्यायाम हृदय भित्तियों की मोटाई कम करता नहीं भाई, हृदय भित्ति की, की अर, अर, ये हृदय भित्ति की चौड़ाई बढ़ती है भाई, कम नहीं होगी, चौड़ाई बढ़ती है और मोटाई भी कम नहीं होगी। तो ऑप्शन जो ए है वो तो बिल्कुल गलत है, इसमें कौन सा दे रखा है भाई, ऑप्शन ए गलत है, कथन दो सही है लेकिन एक और तीन गलत हैं। व्यायाम हृदय भित्ति की मोटाई को कम करता है, दो सही है, बिल्कुल सही है भाई, हृदय रक्त कोशिकाओं को बढ़ाता है, लेकिन दो और तीन गलत हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, एक मनोवैज्ञानिक विकार जिसमें व्यक्ति द्वारा ठूस ठूस कर खाने का प्रकरण होता, अधिक खाने का कौन सा नर्वोस नर्वोजा होता है भाई, बुलिमिया नर्वोजा, और एनोरेक्सिया कम खाने का होता है भाई, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। एक अनुवांशिक रोग है रेबिज, नहीं भाई मैमल से आता है। वर्णांधता पोलियो, पोलियो भी बाहर से आता है और चेचक भी, और वर्णांधता जो जन्मजात रोग है, वर्णांधता और हीमोफीलिया। आसान क्वेश्चन है, बता चुका हूं आपको, ऑप्शन बी। पेपर हार्ड है लेकिन भाई कुछ क्वेश्चन ज़्यादा हाई लेवल के दिए गए हैं और, और दो चार क्वेश्चन बगैर जिनका कोई आधार नहीं बनता वो दिए गए हैं, लेकिन भाई थोड़ा हार्ड ही लेवल कहूँगा मैं इसे। आगे चलते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय वाहक जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया?
राष्ट्रीय वाहक जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया भाई? इसका जो राइट आंसर है वो है 2002 में, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं दोस्तों, उनतालीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन होगा मेघालय में, ऑप्शन डी। ध्यान से पढ़कर सही विकल्प का चुनाव कीजिए। बीटा ब्लॉकर भारोत्तोलन में निषेध है, ठीक है भाई, बीटा ब्लॉकर निषेध होते हैं वाडा के अनुसार, बिल्कुल। गोल्फ के खिलाड़ी बीटा ब्लॉकर्स ग्रहण नहीं कर सकते, जब निषेध ही हो गए तो सबके लिए हैं भाई, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, इरिथ्रोपोइटिन ग्रहण करने से मांसपेशियों की ऑक्सीजन गतिविधि बेहतर होती है। हाँ भाई होगी। ह्यूमन ग्रोमन एजीएच का उत्पादन एड्रेनल और अंडाशय वर्षण से होता नहीं भाई, गलत है। खिलाड़ी उत्प्रेरक के लिए स्टिमुलेंस तंत्रिका तंत्र को उत्प्रेरित करने के हृदय दर को रक्त दाब में वृद्धि करते हैं, बिल्कुल ठीक है भाई। तो जो ऑप्शन बी है वो गलत है, दो गलत है, एक और तीन सही है भाई, बिल्कुल ठीक, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एड्स के किस कार्यक्रम के सह प्रायोजक हैं? तो भाई इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। भाई कुछ जो डब्ल्यू एच ओ से और इनके कार्यक्रमों से निर्धारित क्वेश्चन रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई। चलो एक दो चोट से पूछा गया है, इनसे भी पूछा गया, लेकिन भाई ना तो कोई हाँ, ग्राउंड से भी पूछा गया है, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन हमारे एनाटॉमी से उठाए गए हैं और डीपली, या फिर ये जो कार्यक्रम है हमारे जो डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड हैं और जो अलग जो बीमारियों से रिलेटेड है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ठीक क्वेश्चन है भाई। दीर्घ दृष्टि दूरदृष्टि रोग में हाइपोट्रोपिया में हाइपोमेट्रोट्रोपिया में भाई कहाँ छवि बनती है दूरदृष्टि रोग में? रेटिना के।